जय सिया राम, राधे राधे, जय श्री कृष्ण, जय महाकाल, जय जिनेन्द्र। सभी मित्रों का एक और बार मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ। चर्चा करते हैं हम यहाँ पर गोल्ड के बारे में। उससे पहले आज दशहरा है। दशहरा के निमित्त पर प्रभु श्री राम के चरणों में प्रार्थना करते हैं कि हमारे आने वाले समय में जो है वो हमारे तकलीफें, हमारे दुख दूर करे और वो हमारा कल्याण करे, ऐसे उनके श्री चरणों में प्रार्थना करके आज का ये गोल्ड का जो वीडियो है वो शुरू करते हैं। ठीक है, तो गोल्ड के अंदर जो है वो काफ़ी बड़ा तेज जो है वो उछाल हमने लास्ट वीक के अंदर देखने को मिला है प्राइस के अंदर। लेकिन गोल्ड का अगर हम थोड़ा सा बड़ा व्यू देखने जाए तो गोल्ड जो है वो थोड़ा सा एक टाइम पास कर रहा है, थोड़ा सा समय पसार कर रहा है। आ, तो उसकी भी चर्चा करेंगे डिटेल में। जो छोटे छोटे पॉइंट होते हैं 200-400 पॉइंट वाले, वो हम मंडे टू फ्राइडे वाले वीडियो के अंदर ज़रूर डिस्कशन करते हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि आपको मंडे टू फ्राइडे में जो वीडियो आता है सुबह में उसमें छोटे लेवल की चर्चा करते हैं। आज ये वीकली वीडियो है तो यहाँ पर एक बड़े ट्रेंड के बारे में हम डिस्कशन करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो और बीच बीच में अच्छा लगता हो वीडियो सुनना तो लाइक का बटन भी जरूर दबाते रहना। अब जो है वो दोस्तों यहाँ पर हम शुरू करते हैं गोल्ड के बारे में। कुछ क्लोजिंग किया है छिहत्तर हज़ार तीन सौ पच्चीस के आसपास। पहले मैं बात कर लेता हूँ रेजिस्टेंस के ऊपर। एकदम मतलब बिल्कुल सटीक रेजिस्टेंस के आसपास जाके जो है वो गोल्ड ने क्लोजिंग दिया है। वैसे तो ऑल टाइम हाई के आसपास ही है, लेकिन एक जो रेजिस्टेंस है जो मैं मान के चलता हूँ वो है यहाँ से छिहत्तर हज़ार चार सौ पचपन के आसपास। ठीक है, छिहत्तर हज़ार चार सौ पचपन का जो लेवल है वो मैं मान के चलता हूँ कि एक रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। अगर हम ये लेवल को ऊपर की तरफ काट के रुकने में कामयाब हो पाते हैं तो एक बड़ी अच्छी दूरी तय कर सकता है। अब कितना होगा क्या होगा, क्योंकि ऑल टाइम हाई के ऊपर है दोस्तों, तो उसको हम खुला छोड़ देंगे। ये लेवल के ऊपर मेरा मानना है कि शॉर्ट वाली पोजीशनों से सावधान रहना चाहिए, नहीं तो थोड़ा फिर हमें समस्या पड़ सकती है। तो ये बात हो गई रेजिस्टेंस के बारे में। कल फ्राइडे था दोस्तों, और वहाँ पर एक वीडियो जो है वो आपके लिए पोस्ट किया था चैनल के ऊपर, आपने देखा होगा। एक ट्रेडिंग की जो साइकोलॉजी होती है, मतलब ट्रेडिंग के अंदर जो है वो हमें क्या दिक्कतें आती है और छोटे-छोटे जो मतलब बातें होती है, गहरी बातें, छोटी सी बात होती है लेकिन बहुत ही गहरी होती है, इम्पैक्ट। वो छोटी बात का जो है वो अगर हम ध्यान ना रखें तो नुकसान काफ़ी बड़ा होता है। बात छोटी होती है लेकिन नुकसान बड़ा होता है। तो मैंने सोचा है कि छोटे-छोटे एक-एक मिनट के वीडियो जो है वो आपके लिए लेके आऊँ। हफ्ते में 2-3 बार जो है वो वीडियो पोस्ट करूँगा, जैसे समय मिलेगा वैसे। तो कल एक वीडियो ज़रूर पोस्ट किया है, तो चैनल पर जाकर जो है वो आप ज़रूर उसको, उसको चेक करना, तो आपको देखने को मिल जाएगा। अब बात कर लेता हूँ दोस्तों यहाँ पर सपोर्ट के बारे में। तो सपोर्ट यहाँ पर हम दूर के सपोर्ट की बात करेंगे, ये चीज़ का ध्यान रखना।
पचहत्तर हज़ार सौ का जो लेवल है, seventy five thousand one hundred, वो हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा स्ट्रॉन्ग बेस, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा। तो ये लेवल के ऊपर जब तक है तब तक थोड़ा सा हमें सावधान रहना चाहिए। अब इन दौरान आप बोलोगे कि छिहत्तर हज़ार तीन सौ के आसपास है, पचहत्तर हज़ार सौ काफ़ी बड़ा रेंज हो गया है, बिल्कुल हो गया दोस्तों, मैं भी मानता हूँ। लेकिन ये इन दौरान छोटे-छोटे जो भी सपोर्ट आएंगे वो हम मंडे वाले वीडियो में जरूर चर्चा करेंगे, क्योंकि एक बार अभी रेजिस्टेंस के आसपास है, एक बार मार्केट को खुलने देते हैं मंडे को, और खुलने के बाद जो है वो हम डिसाइड करेंगे कि क्या हो सकता है। ठीक है, तो मंडे तक जो है वो वेट करेंगे और मंडे को जैसे मार्केट खुलेगा वहाँ पर जो है वो हम चर्चा करेंगे कि छोटा लेवल क्या बन सकता है, छोटा नज़दीक का सपोर्ट क्या बन सकता है। लेकिन बड़ा लेवल जो है वो अभी मेरे ध्यान में आया है, ये हमें ध्यान में रखना चाहिए वीकली के हिसाब से पचहत्तर हज़ार सौ के आसपास। ठीक है, तो ये वीडियो यहाँ पर करता हूँ समाप्त। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन जरूर दबा देना, पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए नमस्कार और जुड़ने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।